साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बिना समय गंवाए हुए सीधे चलते हैं अपने सेशन की ओर और आपको बताते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो आपसे करंट अफेयर कराई उसमें से तीन प्रश्न आपसे रैंडमली पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को खुद ये चेक करना है कि कल वाले प्रश्न आपको याद हैं या फिर नहीं याद हैं। उसके बाद today current अफेयर, यानी आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के जो भी प्रश्न बनेंगे पूरी फुल डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी। उसके बाद में mp current affairs, यानी कि मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको कराया जाएगा। उसके बाद में सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होती है आपकी static gk, तो static gk के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको कराया जाएगा। उसके बाद में करंट अफेयर अवार्ड, यहाँ पर डेली हम एक अवार्ड डिस्कस करते हैं, तो आज हम अवार्ड जो डिस्कस करने वाले हैं वो है तानसेन सम्मान 2020 का किसको मिला है, कितनी राशि दी जाती है, कब ये समारोह जो है वो सम्मान में बदल गया, कब ये त्यौहार हुआ करता था, सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। उसके बाद होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका जवाब जो लोग भी देते हैं उनका नाम कमेंट बॉक्स में, उनका नाम जो है वो स्क्रीन पर आपको दिखाई देगा। उसके बाद टुडे होमवर्क, यानी कि आज हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी आएगा। तो चलिए बिना समय गवाए हुए सीधे चलते हैं रिवीजन वाले प्रश्नों की ओर। आइए देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। तो मदुरई के जैस्मीन फूलों को कहाँ निर्यात किया जाएगा, यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। अमेरिका, दुबई, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि उपरोक्त दोनों, यानी कि मदुरई के जैस्मीन फूलों को अमेरिका और दुबई निर्यात किया जाएगा। कल की वीडियो का महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूरी जानकारी कल वाली वीडियो में हमने आपको दी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। किस अभिनेत्री के नाम पर कश्मीर के गुलमर्ग में एक सैन्य फायरिंग रेंज का नाम रखा गया है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए, क्योंकि ये प्रश्न अभी चर्चा में बना हुआ है, ठीक है। तो विद्या बालन, ऐश्वर्या राय, प्रियंका चोपड़ा या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि विद्या बालन के नाम पर कश्मीर के गुलमर्ग में एक सैन्य फायरिंग रेंज का नाम रखा जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। स्पर्श नामक एकीकृत प्रणाली किस मंत्रालय के द्वारा लागू की गई है? रेल मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है बी, यानी कि रक्षा मंत्रालय के द्वारा स्पर्श नामक एक एकीकृत प्रणाली की शुरुआत की गई है। तो ये आपका रिवीजन हो गया कल वाले प्रश्नों का। चलिए शुरुआत करते हैं और आगे बढ़ते हैं आज की करंट अफेयर, यानी कि ग्यारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस महत्वपूर्ण today current affairs. आइए देखते हैं पहला प्रश्न।
तो पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है आज का, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन नंबर ए है 9 जुलाई, ऑप्शन बी है 8 जुलाई, ऑप्शन सी है 10 जुलाई, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए राष्ट्रीय मत्स्य दिवस यानी कि मछली उत्पादन दिवस कब मनाया गया है? आइए देखते हैं। सही आंसर है सी यानी कि 10 जुलाई के दिन राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस मनाया जाता है। चलिए पूरी जानकारी आपको इस प्रश्न के बारे में देते हैं। देखिए तो राष्ट्रीय मछली किसान दिवस हर वर्ष 10 जुलाई को मनाया जाता है। अब ये क्यों मनाया जाता है? तो यह वैज्ञानिक डॉक्टर के एच अली कुन्ही और डॉक्टर एच एल चौधरी की याद में मनाया जाता है। सर इन्होंने ऐसा क्या काम किया कि इनको याद किया जाता है? तो आइए देख लेते हैं। दोनों वैज्ञानिकों ने दस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को उड़ीसा के पूर्व सिफरी यानी कि C I F R I Sifri pond culture प्रभाग में भारतीय मेजर कॉर्प्स में हैप्पीफिजेशन प्रेरित जनन की तकनीकी का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया था। यानी कि अधिक से अधिक प्रेरित जनन कैसे कराया जा सकता है मछलियों में और कैसे मछली उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है, वो तकनीकी इन दोनों वैज्ञानिकों के द्वारा दी गई थी, जिनका नाम है डॉक्टर के एच अली कुन्ही और डॉक्टर एच एल चौधरी। इसलिए इन्हीं की याद में दस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को मत्स्य किसान दिवस मनाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज शुरू करने की घोषणा की है? बिहार, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या फिर मध्य प्रदेश। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी यानी कि राजस्थान के मुख्यमंत्री ने सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज शुरू करने की घोषणा की है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने घोषणा की है कि राजस्थान के सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज होंगे और राज्य सरकार ने इसके लिए सभी आवश्यक शर्तें भी पूरी कर दी हैं। इसके लिए शहरों से लेकर गाँव तक लगातार चिकित्सा अवसंरचना को मजबूत किया जा रहा है। अगर हर जिले में यहाँ पर जिला अस्पताल होगा तो अपने आप जो स्वास्थ्य की व्यवस्था है वो बिल्कुल सुचारू रूप से चलती रहेगी, लोगों को असुविधा नहीं होगी स्वास्थ्य सेवाओं को प्राप्त करने में। ठीक है, उन्होंने यह घोषणा ग्यारह जिलों के सत्रह अस्पतालों में गहन देखभाल इकाई की आभासी आधारशिला रखने के कार्यक्रम के दौरान की है। सर गहन देखभाल इकाई क्या होती है? तो गहन देखभाल इकाई का मतलब है आईसीयू। आईसीयू का फुल फॉर्म होता है गहन देखभाल इकाई। तो यहाँ पर 11 जिलों के 17 अस्पतालों में यहाँ पर आईसीयू की जो है उद्घाटन किया माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने, और इसी दौरान उन्होंने कहा कि राजस्थान के सभी जिलों में एक एक जिला अस्पताल यहाँ पर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा सैंड कैसल किस देश में बनाया गया है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्टार लगा लीजिएगा, कहीं ना कहीं आपको दिखाई देने वाला है। ब्रिटेन, रूस, डेनमार्क या फिर अफगानिस्तान। आइए आंसर की बात करते हैं। सही आंसर सी यानी कि डेनमार्क में विश्व का सबसे बड़ा सैंड कैसल बनाया गया है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। चित्र देख लीजिए, बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो डेनमार्क के डिजाइनरों ने विश्व का सबसे बड़ा सैंड कैसल बनाया है जो उनहत्तर फीट से अधिक लंबा है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार निर्माण में 5000 टन से अधिक रेत लगी हुई है। सैंड कैसल का मतलब समझ रहे हैं, रेत से बना हुआ एक महल, इसे सैंड कैसल कहते हैं। ठीक है, और इसे जर्मनी में स्थित पिछले सबसे बड़े सैंड कैसल को 10 फीट अधिक से पीछे छोड़ दिया है। यानी कि इससे पहले जो जर्मनी में एक सैंड कैसल बनाया गया था, रेत का जो है महल बनाया गया था, वो आपका उनसठ फीट का था, ठीक है। तो 10 फीट ज़्यादा यहाँ पर ऊंचाई का बनाया गया है ये जो डेनमार्क में सैंड कैसल बनाया गया है, यानी कि 10 फीट अधिक से उसको पीछे छोड़ दिया गया है। तीस रेत मूर्तिकारों की मदद से डच निर्मा-, निर्माता विल्फ्रेड स्टीनर ने सैंड कैसल को बनाया है। तो याद रखिएगा इनका नाम विल्फ्रेड स्टीजर है, जिन्होंने ये डेनमार्क में सैंड कैसल बनाया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। पुस्तक श्री गुरु गोविंद सिंह जी की रामायण किसके द्वारा लिखी गई है? बलजीत कौर तुलसी, अरुंधति राय, विश्वजीत चटर्जी या फिर आर के नारायण। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि बलजीत कौर तुलसी के द्वारा श्री गुरु गोविंद सिंह जी की रामायण यह पुस्तक लिखी गई है। इससे क्या है, स्टेटमेंट वाले प्रश्न बहुत बन सकते हैं आपके लिए। तो चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में, जिससे जो स्टेटमेंट वाले प्रश्न हैं उनको आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकें। तो देखिए, प्रधानमंत्री मोदी को 9 जुलाई 2021 को स्वर्गीय बलजीत कौर तुलसी द्वारा लिखित पुस्तक श्री गुरु गोविंद सिंह जी की रामायण की पहली प्रति प्राप्त हुई है। यानी कि पहली प्रति का यहाँ पर उद्घाटन किसने किया है? तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री मोदी ने नौ जुलाई दो हज़ार इक्कीस को इसकी पहली प्रति का उद्घाटन किया है। लेखिका कौन है? तो जो लेखिका है वो है बलजीत कौर तुलसी, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह जी की मानव रूप में सिख गुरुओं में दसवें और अंतिम गुरु थे। जैसा कि आपको पता है दस गुरु जो हैं वो सिखों के हुए हैं और मानव रूप में अंतिम गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह जी जो है वो अंतिम गुरु थे। सर अभी गुरु कौन है? तो जो वहाँ की गुरु गुरुद्वारे में जो पुस्तक रखी रहती है गुरु ग्रंथ साहिब, उनको आखिरी गुरु यहाँ पर बना दिया गया है। तो गुरु गोविंद सिंह जी के बाद में कोई भी मानव रूप में गुरु नहीं बना है, गुरु ग्रंथ साहिब को ही यहाँ पर गुरु मान लिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी की बात करते हैं तो उन्हें नौ वर्ष की उम्र में गुरु गद्दी में विराजित किया गया था। यह पुस्तक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा विकसित की गई है। तो याद रखिएगा विकसित किसने की है या फिर इसको जो है प्रकाशित किसने किया है, तो याद रखिएगा ये जो किताब है श्री गुरु गोविंद सिंह जी की रामायण, उसको इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा प्रकाशित किया गया है। और कभी-कभी जब प्रश्नों को कठिन बनाया जाता है तो आपसे प्रकाशक का नाम पूछ लिया जाता है। इसीलिए हम जब भी किसी किताब के बारे में बताते हैं तो प्रकाशक का नाम जरूर बताते हैं, क्योंकि जब आपके सामने प्रश्न आएगा प्रकाशक का तो बहुत से लोग इसको स्किप करके आएंगे, लेकिन आप क्योंकि Success Junction के साथ में हैं और आपको हर पुस्तक के प्रकाशक का नाम जरूर बताया जाता है तो आप उसको सही करके आएंगे और एक नंबर दूसरों से आगे निकल जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के किस राज्य में पहली यात्री ट्रेन पहुंची है? पहली बार यहां पर यात्री ट्रेन पहुंची है। असम, बिहार, अरुणाचल प्रदेश या फिर मणिपुर। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर डी, यानी कि मणिपुर में भारत की, मणिपुर एक ऐसा राज्य बन गया है जहां पर पहली बार यात्री ट्रेन पहुंची है। तो चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं, आइए देखते हैं। तो असम के सिलचर रेलवे स्टेशन से एक यात्री ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस परीक्षण के लिए मणिपुर के वेंगाई चुनपाओ रेलवे स्टेशन पर पहुंची, ठीक है। तो याद रखिएगा इस स्टेशन का नाम आपको याद रखना है। करंट अफेयर का महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा कि मणिपुर के किस स्टेशन पर यहाँ पर रेलवे की शुरुआत हो गई है मणिपुर में। तो इस, इस, इस स्टेशन का नाम क्या है? इस स्टेशन का नाम है वेंगाई चुनपाओ, ठीक है।
इस तरह मणिपुर भी भारत के रेलवे मानचित्र में शामिल हो गया है। अभी तक मणिपुर में रेलवे सुविधा उपलब्ध नहीं थी। ट्रेन ने दो पूर्वोत्तर स्टेशनों के बीच 11 किलोमीटर की दूरी तय की, जिसमें रेलवे अधिकारी सवार थे। तो सबसे पहले रेलवे अधिकारी ही जाते हैं निरीक्षण के दौरान। तो 11 किलोमीटर की दूरी असम के सिलचर से चल करके मणिपुर के वेंगाई चुनपाव स्टेशन तक चली है यह ट्रेन। याद रखिएगा, अति महत्वपूर्ण यह प्रश्न है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अभी हाल ही में national film archive of India ने आमिर खान की किस फिल्म को अपने संग्रह में जोड़ा है? लगान, राजा हिंदुस्तानी, तारे जमी पर या फिर पीके। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि पीके मूवी को यहाँ पर अभी हाल ही में आर्काइव ऑफ इंडिया ने अपनी जो है संग्रह में जोड़ा है। चलिए जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो national film archive of India N F A I full form याद रखिएगा, क्योंकि फुल फॉर्म पूछा जा सकता है आपसे। करंट अफेयर का महत्वपूर्ण प्रश्न यह बनेगा। अपने संग्रह में राजकुमार हिरानी की 2014 की फिल्म पीके की मूल कैमरा नकारात्मकता के लिए इसको अपनी संग्रह में जोड़ा है। याद रखिएगा कि इनके जो बनाने वाले कौन है, तो याद रखिएगा राजकुमार हिरानी जो है वो डायरेक्टर हैं इस मूवी के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका अगला फैक्ट देखते हैं। National film archive of India की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा 1964 में इसकी स्थापना हुई थी। सूचना और प्रसारण मंत्रालय की एक मीडिया इकाई के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? एन एफ ए आई की। तो एन एफ ए आई का फुल फॉर्म याद रखिएगा, स्थापना दिवस याद रखिएगा, 1964 में इसकी स्थापना हुई थी। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ से शुरू होता है आपका 10 जुलाई 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न, हाल ही में तीन पुस्तकों गोंड पेंटिंग, मध्य प्रदेश की औषधि वनस्पतियां और जनजाति वादे का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन ए है श्री शिवराज सिंह चौहान, ऑप्शन बी है Shri Girish Gautam, option C Shri Mangu Bhai Patel, option number D है मोहम्मद रफ़ी। तो इन तीन पुस्तकों का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? आइए देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि नवनियुक्त राज्यपाल जो हैं श्री मंगू भाई पटेल, उनके द्वारा इन तीन पुस्तकों का विमोचन किया गया है। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो हाल ही में तीन पुस्तक तीन पुस्तक गोंड पेंटिंग, मध्य प्रदेश की औषधि वनस्पतियां और जनजाति वाद्य यंत्र का विमोचन नवनियुक्त राज्यपाल श्री मंगू भाई पटेल के द्वारा किया गया। तीन पुस्तकें कौन कौन सी हैं? गोंड पेंटिंग, उसके बाद मध्य प्रदेश की औषधि एवं वनस्पतियां और जनजाति वाद्य यंत्र, ये तीन पुस्तकें हैं जिसका विमोचन राज्यपाल जी के द्वारा किया गया है। चलिए बाकी तीन ऑप्शन देख लेते हैं जो कि यहाँ पर दिए गए हैं, कौन कौन है वो। तो शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री हैं, आपको पता ही है। मोहम्मद रफ़ी की बात कर लेते हैं तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में कौन है? मोहम्मद रफ़ी हैं। अगला ऑप्शन था गिरीश गौतम, तो मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? श्री गिरीश गौतम जी मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष हैं वर्तमान में। ठीक है, वैसे आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में कौन क्या है उसकी एक वीडियो आज आने वाली है ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, यानी कि सीधे प्रश्न आपके बारे में, आपको प्रश्नों की सीधे जानकारी देंगे किस तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे, मध्य प्रदेश कौन क्या है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो 9 जुलाई को आपदा प्रबंधन के लिए स्थापित राज्य स्तरीय सिचुएशन रूम का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया? शिवराज सिंह चौहान, उषा ठाकुर, विश्वास सारंग, प्रभु राम चौधरी। आइए आंसर देखते हैं और फिर आपको चारों ऑप्शन के बारे में बताते हैं। ये चार ऑप्शन जो दिए हैं वो वर्तमान में कौन क्या है। आंसर की बात करें, सही आंसर है शिवराज सिंह चौहान। आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार को आपदा प्रबंधन के लिए स्थापित राज्य स्तरीय सिचुएशन रूम का लोकार्पण किया है। आपदा प्रबंधन से तात्पर्य है कि कभी कभी अचानक से भूकंप आ जाता है, बाढ़ आ जाती है, तो किस तरह से प्रबंधित किया जाएगा उस सिचुएशन रूम को यहाँ पर लोकार्पण माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा किया गया है। बाकी ऑप्शन की बात कर लेते हैं। तो उषा ठाकुर की बात करें तो सांस्कृतिक, आध्यात्मिक एवं पर्यटन मंत्री हैं मध्य प्रदेश की श्रीमती उषा ठाकुर। विश्वास सारंग की बात करते हैं तो चिकित्सा शिक्षा मंत्री हैं श्री विश्वास सारंग। उसके बाद श्री प्रभुराम चौधरी की बात करते हैं तो लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं प्रभुराम चौधरी। तीनों ऑप्शन आपको याद रखना है, साथ में याद करते चलिए। वैसे आज हम वीडियो लेकर के आने ही वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से आपके सामने आ रहा है static gk की छुपा रुस्तम क्लास, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण। आइए देखते हैं static gk का पहला प्रश्न। दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो दांडी मार्च हुआ था वो इनमें से किस आंदोलन से संबंधित था? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित था दांडी मार्च। कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो दांडी मार्च सविनय अवज्ञा आंदोलन से जो है संबंधित है। दांडी मार्च कब हुआ था? तो 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 के मध्य दांडी मार्च हुआ था। 78 सहयोगियों के साथ में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी अपने जो है साबरमती से दांडी तक यात्रा करके इन्होंने नमक कानून को तोड़ा था। तो नमक कानून को किस आंदोलन के द्वारा तोड़ा गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन के द्वारा। सर दांडी मार्च किससे संबंधित है? सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। सर सविनय अवज्ञा आंदोलन की डेट बता दीजिए। तो 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक सविनय अवज्ञा आंदोलन चला था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और स्थान भी याद रखिएगा, तो साबरमती से इन्होंने दांडी तक यात्रा की थी। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे बड़ी गेहूं की मंडी विनीपेग कहां पर स्थित है? कनाडा, अमेरिका, जापान या फिर फ्रांस? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि कनाडा में विश्व की सबसे बड़ी गेहूं की मंडी स्थित है। देखिए तो विश्व की सबसे बड़ी गेहूं मंडी विनीपेग कनाडा में स्थित है। अब कनाडा की राजधानी आपको याद रखना है, तो ओटवा जो है वो कनाडा की राजधानी है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन कब से लागू हुआ? यहाँ पर प्रश्न गलत कर सकते हैं आप लोग, क्योंकि क्यों गलत कर सकते हैं, क्यों कंफ्यूजन हो सकता है, पूरी जानकारी आपको देते हैं। पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं। 1976, 1977, 1978, 1980। बताइए क्या आंसर आप करने वाले हैं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही तो सही आंसर है ए, यहाँ पर ए नहीं होगा, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी। सर ए क्यों नहीं होगा? तो देखिए 1976 जो है ना, 1976 में इसको लेकर के आया गया था, किसको? बयालीसवां संविधान संशोधन। तो सर आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा बी।
यानी कि आपसे क्या पूछा गया है, पहले गौर से प्रश्न को पढ़िए, गौर से प्रश्न पढ़िए। तो आपसे पूछा गया कब से लागू हुआ, तो लागू कब से हुआ? लागू 1977 से हुआ। अगर आपसे पूछते हैं कब लेकर के आया गया, तो लेकर के 1976 में आया गया था। याद रखिएगा, बहुत बार लोग कंफ्यूज, कंफ्यूज हुए हैं, ठीक है। एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है कि 1976 लोग लगा करके चले आते हैं, लेकिन आपको प्रश्न को गौर से पढ़ना है। कब से लागू हुआ पूछा जा रहा है तो 1977 है, कब आया था तो 1976 है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में लाया गया और 1977 में लागू हुआ था। इसे मिनी संविधान भी कहते हैं, ये जानकारी आपको पता ही होगी। सर याद कैसे करेंगे? तो देखिए बयालीसवां को अगर बयालीस में क्या लिखा है, 4 और 2 लिखा है, 4 और 2 को जब ऐड करेंगे तो क्या आएगा, 6 आएगा। और जो 1976 है जब लाया गया था तो लाया गया कब, 1976 में, आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और लागू हुआ 1977 से। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ हम डिस्कस करने वाले हैं तानसेन सम्मान 2020, पूरी जानकारी तानसेन सम्मान के बारे में, तानसेन समारोह के बारे में। और ये समारोह तो हम देखने भी जाते हैं तो हमको तो बिल्कुल लाइव यहाँ पर पता हुआ है। चलिए देखते हैं। तो तानसेन सम्मान की शुरुआत 1980 के दशक से हुई थी, ठीक है। तो शुरुआत कब हुई थी? 1980 के दशक में, ठीक है। यह समारोह दिसंबर में चौ-, 4 दिन तक मनाया जाता है। तो पहली बात तो दिसंबर के महीने मनाया जाता है, 4 दिन मनाया जाता है। यह सम्मान मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में मनाया जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में मनाया जाता है। ग्वालियर में भी थाटीपुर नामक एक स्थान है जहाँ पर तानसेन का मकबरा बना हुआ है और वहीं पर इस समारोह को मनाया जाता है। यह समारोह मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा तानसेन के मकबरे पर आयोजित किया जाता है। सर पहली बार किसको तानसेन सम्मान दिया गया था? तो अब तानसेन सम्मान की बात कर लेते हैं। तो पहली बार यह सम्मान हीराबाई बदोडकर को 1980 में दिया गया था, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इस सम्मान में 2 लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है, एक प्रशस्ति पत्र और, और जो है शॉल को भेंट किया जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर जो व्यापम ने प्रश्न पूछा था उसके बारे में जानकारी आपको देते हैं। तो तानसेन समारोह मूल रूप से एक स्थानीय त्यौहार हुआ करता था, लेकिन 1952 में इसे समारोह में परिवर्तित कर दिया गया। बहुत महत्वपूर्ण यह प्रश्न है कि तानसेन समारोह को जो त्यौहार से समारोह में कब परिवर्तित कर दिया गया? तो 1952 में इसे समारोह में परिवर्तित कर दिया गया था। 1952 से पहले यह एक स्थानीय त्यौहार हुआ करता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 2020 की बात कर लेते हैं। 2020 का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान प्रसिद्ध संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को दिया गया है। तो आखिरी सम्मान किसे दिया गया है? 2020 में पंडित सतीश व्यास को दिया गया है। सर ये क्या बजाते हैं? तो ये संतूर बजाते हैं, आपको याद रखना है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी आपके लिए तानसेन सम्मान 2020। राशि याद रखिएगा, कब शुरुआत हुई, पहली बार किसे दिया गया और कब इसे त्यौहार से समारोह में परिवर्तित कर दिया गया, ये आपको याद रखना है। तो त्यौहार से समारोह उन्नीस सौ बावन में परिवर्तित किया गया, पहली बार 1980 में हीराबाई बदोडकर को दिया गया था। वर्तमान में संतूर वादक पंडित सतीश व्यास को दिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो कल के प्रश्न का सही आंसर है गुरु गोविंद सिंह जी। हमने आपसे पूछा था कि सिखों के आखिरी गुरु कौन थे, तो गुरु गोविंद सिंह जी थे। आइए देखते हैं किस किस ने जानकारी दी है। तो पहले नंबर पर यहाँ पर शैलन चौधरी जी ने बहुत अच्छी यहाँ पर जानकारी दी है। देखिए शैलन चौधरी जी थोड़ा लेट कमेंट करते हैं, लगभग रात को दो से ढाई बजे के बीच में, लेकिन हम इनके कमेंट का इंतजार करते रहते हैं, उसके बाद ही वीडियो बनाते हैं, क्योंकि इनके कमेंट में बहुत सारी अतिरिक्त जानकारी हमको जानने को मिलती है। तो आप लोग भी इनके कमेंट को जरूर पढ़ा कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद शैलन चौधरी जी इतनी अच्छी जानकारी सब लोगों को प्रोवाइड कराने के लिए। उसके बाद बात करते हैं लवली तिवारी जी की। तो लवली तिवारी जी भी बहुत अच्छी यहाँ पर जानकारी देती हैं, कुछ नए नए फैक्ट भी आपको लवली तिवारी जी के कमेंट में भी मिलते हैं। तो लवली तिवारी जी के कमेंट को भी जरूर पढ़ा कीजिएगा, बहुत अच्छी और बहुत अलग जानकारी आपको इनके कमेंट में मिलती है हर एक प्रश्न से संबंधित। ठीक है, तो एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा कि इन दोनों लोगों ने इस कमेंट में क्या अतिरिक्त जानकारी दी है। ठीक है, हमारे पास समय कम रहता है इसलिए हम आपको पढ़ करके नहीं सुना सकते हैं, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, आप जरूर पढ़िएगा। उसके बाद बात करते हैं तो हरीश बाबू जी लगातार कमेंट करते रहते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद हरीश बाबू जी। उसके बाद सचिन पाराशर जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद, ये भी बराबर कमेंट करते रहते हैं। एस के बुंदेला जी लगातार कमेंट करते रहते हैं, उनका भी आंसर बिल्कुल सही है। उसके बाद राधेश्याम शुक्ला का भी आंसर बिल्कुल सही है। उसके बाद में अशोक पवैया ने शायद पहली बार कमेंट किया है, बहुत बहुत धन्यवाद अशोक पवैया जी। उसके बाद में आरती लोधी जी लगातार कमेंट करती रहती हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट करने के लिए। और एक दूसरे के कमेंट को जरूर पढ़ लिया कीजिए, क्योंकि कुछ ना कुछ नई जानकारी आपको उस प्रश्न के बारे में देखने को मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज बात करते हैं कौन सा प्रश्न है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आइए देखते हैं। तो आज का प्रश्न है, करो या मरो का नारा किसके द्वारा दिया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में आया हुआ है। जितनी अधिक जानकारी आपको मिल सके कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। बाकी जो भी पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, Success Junction के नाम से आपको मिल जाएगा। वहाँ पर आपको पुरानी सारी वीडियो और प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको बता दें दोपहर में साढ़े बारह बजे हम MPPSC वालों के लिए स्पेशल प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं। तो आज हम लेकर के आने वाले हैं मध्य प्रदेश में वर्तमान में कौन क्या है, उसका MCQ बेस पर आपके लिए वीडियो लेकर के आएंगे। और शाम को लगभग छः बजे के समथिंग आपको टॉप ट्वेंटी करंट अफेयर जनवरी 2021 से लेकर के अभी जून 2021 तक की टॉप ट्वेंटी करंट अफेयर, यानी कि कौन-कौन से प्रश्न जो मोस्ट इंपोर्टेंट हैं आपके एग्जाम में टकराने वाले हैं, उनको हम लेकर के आने वाले हैं। तो जल्दी मिलते हैं दोपहर में साढ़े बारह बजे। ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम डेली आपके लिए करंट अफेयर और प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहते हैं। जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।